हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से। जी हां दोस्तों, ये जॉब vacancy है BrahMos Aerospace Recruitment 2023, जिसे कि एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात करें तो ये आपको साठ हज़ार सात सौ रुपये से लेकर एक लाख नौ हज़ार सात सौ चालीस रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी। वहीं जॉब लोकेशन आपका हैदराबाद तेलंगाना, न्यू दिल्ली दिल्ली, पिलानी राजस्थान और नागपुर महाराष्ट्र होगा। अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑफलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर के इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो जिन कैंडिडेट्स ने बी या बीटेक, ग्रेजुएशन, एमबीए या मास्टर्स डिग्री कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए आपके पास masters degree in Russian language होनी चाहिए। एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए आपके पास ग्रेजुएशन इन रशियन लैंग्वेज होनी चाहिए। वहीं सिस्टम्स इंजीनियर ईसीई के लिए जिन कैंडिडेट्स ने बी या बीटेक कर रखा है ईसीई से, वो इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। जबकि सिस्टम्स इंजीनियर सीएसआईटी के लिए जिन कैंडिडेट्स ने बी या बीटेक कर रखा है सीएसआईटी से, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर AGM या DGM Post की बात करें तो इसके लिए आपके पास एमबीए इन एचआर की डिग्री होनी चाहिए। अगर पोस्ट वाइज सैलरी डिटेल्स की बात करें तो एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए एज पर नॉर्म्स ही रखी गई है। वहीं सिस्टम्स इंजीनियर पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी साठ हज़ार सात सौ रुपये से लेकर एक लाख नौ हज़ार सात सौ चालीस रुपये पर मंथ तक की सैलरी। जबकि AGM और DGM के लिए भी यह एज पर नॉर्म्स ही रखी गई है। अगर एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात करें तो जिन कैंडिडेट्स की आयु 45 वर्ष या उससे कम है, एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले तक वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर सकेंगे। पोस्ट वाइज आयु सीमा की बात की जाए तो एग्जीक्यूटिव और AGM या DGM Post के लिए आपकी आयु 45 वर्ष या उससे कम होनी चाहिए। वहीं एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए आपकी आयु 35 वर्ष या उससे कम होनी चाहिए, जबकि सिस्टम्स इंजीनियर पोस्ट के लिए आपकी आयु 28 वर्ष या उससे कम होनी चाहिए। एप्लीकेशन फी की बात करें तो यह बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस केवल इंटरव्यू पे बेस्ड होगी। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया 18 अप्रैल 2023 से स्टार्ट हो जाएगी, जो कि 2 मई 2023 तक चलेगी। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं दोस्तों, इस vacancy से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप Official Notification भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने Application Form को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।